हेलो दोस्तों, मैं हूं डी आर एक्स आशिक इलाही और आप देख रहे हैं TRUE MEDICAL। आज मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं विटकोफोल ड्रॉप के ऊपर, जो कि बच्चों के लिए एक सबसे अच्छा हेल्थी ड्रॉप है। जैसे कि इस ड्रॉप को हम बच्चों में कौन सी कंडीशन में यूज़ करते हैं और कितनी उम्र के बच्चों तक इस ड्रॉप को दे सकते हैं, डोज कैसे और कितनी देनी है, साइड इफ़ेक्ट से कैसे बचना है और किन किन बातों को ध्यान में रखते हुए इस ड्रॉप को देने की सलाह दी जाती है। तो कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी आज की इस video में, तो video को एंड तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे, क्योंकि हम सभी मेडिसिन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाते हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। विटकोफोल ड्रॉप एफडीसी कंपनी के द्वारा बनाई जाती है और 15 एम एल की एक छोटी सी ड्रॉप होती है जिसका एम आर पी थर्टी वन रुपये होता है और इसके अंदर तीन साल्ट होते हैं, निकोटिनामाइड, विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड। अब बात करते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। विटकोफोल बच्चों के लिए एक काफ़ी बढ़िया ड्रॉप है जिसे हम कई तरीके से यूज़ करते हैं। जैसे बच्चों में मेल न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, मतलब कि इस ड्रॉप को हम बच्चों में कुपोषण के इलाज में यूज़ करते हैं। कुपोषण की कंडीशन बच्चे में जब बनती है जब बच्चे को पर्याप्त मेल न्यूट्रिशन नहीं मिल पाते हैं, तो बच्चे का वजन कम होने लगता है, फैट लॉस होने लगता है, बाल ड्राई होना शुरू हो जाते हैं, स्किन पैल हो जाती है, मतलब कि स्किन येलो कलर की हो जाती है और बच्चे में बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है। तो ऐसे केसेस में विटकोफोल ड्रॉप को यूज़ किया जाता है। विटकोफोल ड्रॉप बच्चे में मेल न्यूट्रिशन की कमी को अच्छे से पूरी कर देती है और जैसे ही बच्चे में मेल न्यूट्रिशन की कमी पूरी हो जाती है, बच्चे में सारी कमजोरी दूर हो जाती है, बच्चे का वजन तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाता है, देखते ही देखते बच्चा बिल्कुल हेल्थी हो जाता है। इसके अलावा प्योर एपेटाइट में भी इस ड्रॉप का काफ़ी कमाल का रिजल्ट होता है। प्योर एपेटाइट मतलब भूख का कम लगना। अगर किसी बच्चे को भूख बहुत कम लगती है या फिर बच्चा कुछ भी खाता पीता नहीं है, तो ऐसे में भी इस ड्रॉप का काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। और इसके अलावा बच्चे में एनीमिया की कमी, एनीमिया मतलब खून की कमी, बच्चे में खून की कमी हो जाती है, न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी हो जाती है, जैसे vitamin C, vitamin B twelve, niacin की कमी, इस तरह की बहुत सारी न्यूट्रिशन की कमी को भी ये ड्रॉप आराम से पूरी कर देती है। कुल मिलाकर विटकोफोल ड्रॉप बच्चे को हेल्थी बनाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट। अब बात करते हैं डोज के बारे में। आप इसे जीरो से लेकर डेढ़ दो साल के बच्चे तक आराम से दे सकते हैं। जीरो से तीन मंथ चार चार बूंद दो टाइम, और तीन से छः मंथ आठ से दस बूंद दो टाइम, और छः मंथ से एक साल तक पंद्रह बूंद दो टाइम, और एक साल से ऊपर और थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा दे। ये एक नॉर्मल डोज है। बाकी एक्यूरेट डोज बच्चे की एज और वेट के ऊपर डिपेंड करती है, तो एक्यूरेट डोज के बारे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो ये थे इसकी कुछ डोज। अब बात करेंगे प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ।
इस ड्रॉप की कभी भी ओवरडोज ना ले और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर ले। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया, फीवर, इस तरह के कॉमन साइड इफ़ेक्ट सामने आ जाते हैं। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। तो ये थी विटकोफोल ड्रॉप से रिलेटेड कुछ जानकारी। आज के video में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए video के साथ। video पसंद आए video को लाइक करें और चैनल को subscribe करें।